हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू माई चैनल आज मैं आपके साथ बहुती खुबसूरत पैटर्न सियर करने जा रहे हूँ इस पैटर्न को आप ओल प्रोजेक्ट में अपलाई कर सकते हैं जैन्ड साफ स्वेटर, जैकेट, लेडी स्वेटर, कार्डिगन, जैन्ड फूल स्व बच्चों के ओल प्रोजेक्ट के पादि में बनके देखे बहुती खुबसूरत हमारा यह पैटर्न आया है यह हमारे पैटर्न का फ्रंट साइड है यह देखे और यह देखे हमारे पैटर्न का बैक साइड है इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने सेवन के मल्टिपल में फं डालने दस नंबर की सलाई में हमने इस पैटन को बना लेने हैं सबसे पहले हम अपने प्रोजक्ट के साफ से फंदे डालेंगे फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटन बना के कंप्लेट करेंगे बॉर्डर पैटन का लिंक मैं आपको निचे डिस्क्रेप्शन बॉक्स में दे दू है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए न्यू वीडियो की नोट्फिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना न भूलें वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को लाइक करना न भूलें अब हम अपना पैटन बनाना स्टार्ड करत धागा अपनी साइट करेंगे दो फंदे उल्टे बुनेंगे एक दो ये बेश रो हमारी रिपीट नहीं होगी फिर धागा पीछे करेंगे और देखें पांच फंदे सीधे बुनेंगे एक दो तीन चार पांच हमने इनी साथ फंदों का प्रोसिस रिपीट करना है दो फंदे उल्टे पांच फंदे सीधे तो देखें ये दो फंदे हमने उल्टे बुने धागा पीछे करेंगे पांच फंदे सीधे हमारे प्रोजक्ट के हिसाब से फर्स्ट रो में हमारे जितने भी फंदे होंगे हमने यही प्रोसिस रिपीट करने है जो हमारी फर्स्ट बेस रो आएगी उसमें हम यही प्रोसिस रिपीट करेंगे दो फंदे उल्टे पांच फंदे सीधे दूपंदे उल्टे, पाच फंदे सीधे, और लास्ट में हमारे दूपंदे उल्टे और लास्ट का फंदा सीधा आ जाएगा, तो देखें ये front side से हमारी first base row complete होगी, ये base row हमारी repeat नहीं होगी, अब देखें wrong side से हमारा pattern आएगा, ये pattern बनना start हो जाएगा, तो देखे, wrong side से pattern की first row, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, ये pattern हमारा 7 के multiple में आएगा, 7 फंदों में हमारा pattern आएगा, तो देखे, 7 फंदों में से हमने 2 फंदे सीधे बुने, दो फंदे सीधे बुने के बाद देखे, धागा अपनी side करेंगे, अब देखे, एक फंदे को हम double rule करके बुनेंगे, तो देखे, धागा अपनी side है, और ऐसे सलाई में 2 बार धागे को लपेटेंगे, इस तरीके से एक फंदे को हम double rule करके बुन लेंगे, फिर next हमने 3 फंदे हम डबल रोल करके बुनेंगे, धागा अपनी ही साइड रहेगा, और यह देखे, दो बार सलाई में हमने धागा लपेटा और इस फंदे को बुन लेने, इस तरीके से यह फंदा हमारा डबल रोल करके आ गया, तो देखे, इन ही साथ फंदों का प्रोसिस हम आगे रिपीट कर दो फंदे सीधे आ जाएंगे, यह हमारी पैटन की फर्स्ट रो है, फिर धागा अपनी साइड, देखे, नेस्ट फंदे को हम ऐसे डबल रोल करके बुनेंगे, फिर तीन फंदे उल्टे आ जाएंगे, एक, दो, तीन, फिर नेस्ट फंदे को हमने डबल रोल करके बुन ले दागा पीछे करेंगे और ये दो फंदे सीधे धागा अपनी साइड लास्ट का फंदा उठा जाए तो देखें यह हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कमप्लीट हो गई आप देखें फ्रंट इसाइड से पैटर्न की सेकिंड रो में देखे, पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे उनेगे, अब धागा पीछे कर लेंगे, अब देखे, नेस्ट हमारे ये पैटरन वाले पांच फंदे आ जाते, अब देखे, ये जो डबल रोल वाला फंदा है, इसको ऐसे सिंगल करे और इसको ऐसे सलाई से उतार लेंगे, अब देखे, जो नेस्ट फंदा है, इसको सीधा बुनेंगे, अब देखे, जो फंदा हमने सलाई से उतारा, इसको हम ऐसे लेफ निडिल से उठार लेंगे, और इस फंदे को भी सीधा बुनेंगे, ये देखे, फिर आप नेस्ट दे भी हमें twist करके बुनने हैं तो देखे जो second number का double roll वाला फंदा है इसको पहले बुनेंगे तो देखे इस फंदे को ऐसे आगे की side से right needle में उठाएंगे आगे वाला फंदा sleep करेंगे इसको back side से left needle में अब देखे ये double roll वाला फंदा single हो गया अब इसको ऐसे left needle में shift करेंगे और इस फंदे को सीधा बुनेंगे फिर next फंदा सीधा तो देखे ये 7 फंदों में हमारा pattern आगया यही process हमने आगे repeat करना है धागा अपनी side दो फंदे उल्टे धागा पीछे करेंगे अब देखे डबल रोल वाला फंदा ऐसे single करेंगे और इसको ऐसे slice से उतारेंगे फिर second number का फंदा पहले बुनेंगे अब देखे first number का फंदा बुनेंगे तो इसको उठाएंगे left needle में और देखे ऐसे सीधी side से slide डालते हुए इस फंदे को सीधा बुनेंगे फिर next फंदा सीधा अब देखे next second number का देखे जो double roll वाला फंदा है इसको आगे लाएंगे और आगे वाला फंदा पीछे ले जाएंगे अब देखे जो double roll वाला फंदा था इसको पहले बुनेंगे फिर देखे next फंदा बुन लेंगे अब हमारे project के हिसाब से second row में जितने भी फंदे होंगे हमने यही process repeat करना है और last में हमारे दो फंदे उल्टे आ जाएंगे और एक फंदा सीधा आ जाएगा तो देखे यह front side से हमारी pattern की second row complete हो गई और यहाँ पे हमारा यह pattern भी complete हो गई यह pattern हमारा दो ही सलायों का pattern है अब देखे रॉंग side से pattern की third row third row में हमारा pattern repeat होगा तो देखे repeat row पहला फंदा उतार लेंगे धागा पीछे करेंगे दो फंदे सीधे एक फंदा हम double roll करके बुनेंगे फिर तीन फंदे उल्टे बुनेंगे एक दो तीन अब next फंदा हमने double roll करके बुन लेना है फिर दागा पीछे करेंगे दो फंदे सीधे फिर देखें next फंदा double roll करके आएगा तीन फंदे उल्टे एक दो तीन अब next फंदे को हम double roll करके बुनेंगे धागा पीछे करेंगे लास्ट के दो फंदे सीधे आजाएंगे और एक फंदा उल्टा आजाएगा तो देखें ये back side से हमारी pattern की third row complete हो गई third row को हमने pattern की first row की तरह बुनते हुए complete किया अब देखें front side से जो हमारी fourth row आएगे उसको हम pattern की second row की तरह बुनते हुए complete करेंगे अब हमने इन ही दो सलायों के pattern को बार बार repeat करते जाना है और बनके देखें हमारा pattern कुछ इस तरह से आ जाएगा ये देखें बहुती सुन्दर बहुती आसान pattern है आप इसे all project में apply कर सकते हैं दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो किरपया लाइक करें, share करें, comment करें और आप हमारे चैनल में नहीं हैं तो please subscribe करना न भूले, thank you